नमस्कार दोस्तों आज आपका फिर से स्वागत है हमारे इस यूटूब चनल दवेट टू आईस में फ्रेंड्स जो आज हमारा चेप्टर है एंसी आटी हिस्ट्री का 6th क्लास का 10 चेप्टर 10 चेप्टर जिसका नाम है न्यू इंपायर्स एंड किंग्डम्स फ्रेंड्स चाहे कोई भी एक्जाम हो और उस एक्जाम का कोई भी पार्ट हो उसमें आप 100% सक्सेस होना अवस्च चाहते हैं और अगर ऐसा है तो आपको एंसी आटी पढ़ने की बहुत ज़्यादा ज़र्थ है क्योंकि एंसी आटी आपका जो बेसिक फंडामेंटल कंसेप्ट्चुल क्लिरिटी करता है बहुत ज़्यादा असपष्टता आती है एंसी आटी को पढ़ने से जैसे कोई भी बिल्डिंग हो उसका जो यह फंडेशन जब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग होता है तो आप बहुत मुचे से मुचे बहुत बनाते हैं ठीक उसी तरह से एंसी आटी आपका जो प्रिप्रेशन है उसका फंडेशन तयार करता है और आप किसे भी एक्जाम को क्रैक करने के लिए गयापयबल होते हैं अब सवाल होता है कि आप मेरे साथ ही क्यों एंसी आटी पर हैं मेरे लिए यह जो एश्टेडि है इसके चार प्रॉसेस है इसमें मैं पहला मानता हूं कि आप आप reading करते हैं, दूसरा thinking करते हैं, तीसरा inter linkage करते हैं और चौथा express करते हैं, जो express करते हैं यह भी two form में होता है, एक written form में and दूसरा oral form में, written form में PT और mains आ जाता है और जो oral form है इसमें interview आ जाता है, इस तरह से अगर आप इसमें बहुत अच्छा है score करते हैं तो आप proper IS बनते ह प्रेंट्स, साथी साथ, जब आप मेरे साथ NCRT परहेंगे, तो कैसे multi-dimensional way में सोचा जाना चाहिए, किसी भी point को ले करके, वो जो process है, उस पे हम चर्चा करते रहेंगे और आपको trend करेंगे दूसरा है, जब आप मेरे साथ परहेंगे, तो targeted way में कैसे परहा जाए, इसको ले करके भी हम एक approach आपको develop करने मदद करेंगे क्योंकि जब तक आपका target के लिए नहीं होगा, तब तक आप success नहीं होगे, और खास करके एक time frame में success आप नहीं होगे इसलिए आप हमारे साथ NCRT परहें, जब हम targeted study की बात करते हैं, तो इस chapter को भी हम targeted way में परहेंगे जो हमारा तीन target है इस chapter को पढ़ने का, सबसे पहला target है कि इसमें जितने भी keyword दिये हुए हैं, इस सारे keyword के पीछे के जो concept है, जो meaning है, जो अवधारना है इसे समझना है जैसे प्रसस्ती, प्रसस्ती क्या होता है, आरिया वर्थ क्या है, दक्षिनापत क्या है, जिनियोलोजी क्या है, हेरेडिटरी ओफिसर्स क्या है, क्या concept था, क्यों लाया गया, ये सारी बात हम जानेंगे सामन तक क्या होता है assembly किया है और नगरम किया है इन सारे चीजों के पीछे का जो concept है जो meaning है इनको समझ समझ करके हम इस पूरे chapter को समझ लेंगे जो दूसरा हमारा target है हर chapter के पीछे तो question होता ही है NCIT में इस chapter के पीछे भी question है जब हम questions को पहले ही अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं और हमको ये pressure रहता है कि अंत में हमको इस सवाल के जवाब देने हैं तो आपका जो attention है और जो आपका concentration है बहुत ज़ादा ये focus हो जाता है इसलिए question को पढ़ना बहुत जोड़ी है पहला जो question है इसमें करता है a statement whether true or false इसके बारे में जानना है हरी सेन composed a प्रसस्ती in praise of गौत्मी पुत्र साथ करनी ये सही है गलत ये बतानी है मतब हरी सेन गौत्मी पुत्र साथ करनी से associated है या नहीं है ये जाननी है the rulers of Arya worth brought tribute tribute for Samundh Gupta जो Samundh Gupta है उनके लिए ट्रिब्यूट लाने वाले जो group था राजाओं का क्या उसमें Arya worth के राजा थे ये statement सही है गलत ये जाननी है there were 12 rulers in दक्षिनापत ये 12 थे या 9 थे दक्षिनापत के रूलर्स ये आपको जाननी है तक्सिला एन मदुरई वह important center under the control of Gupta Rulers जो Gupta Rulers है उसके control में तक्सिला और मदुरई था ये statement सही है ये गलत ये जाननी है Ahole was the capital of Pallavaj जो Pallav एक राज था उसका capital Ahole था या नहीं ये जाननी है and the local assemblies functions for several centuries कई सताब्यों तक South India में local SMDs कारे करता रहा ये statement सही है ये गलत ये सब जाने है जो दूसरा question है वह कहता है mention three authors who wrote about Hershwardhan जो Hershwardhan एक सासक थे उनके बारे में three authors ने mention किया है तो ये three authors कौन-कौन है इसके बारे में जाननी है जो तीसरा question है वह कहता है what change do you find in armies at this time जो आर्मी का पूरा जो structure था जो system था उसमें एक नया change है जिस समय आया था वह क्या था और पहले के तुन्ना में compare करके बताना है तो ये हमें answer देनी है दूसरा कहता है जो last question है fourth number what were the new administrative arrangements during this period अब हम बात कर रहे है administrative arrangements का इस समय में जो कि एक new element था compare to earlier administrative system उनको यहाँ पे हमें लिखनी है बतानी है जो हमारा तीसरा target है वो है sub heading का आप जानते हैं कि ये पूरा chapter कई sub heading में बटा हुआ है sub heading क्या होता है इसको समझ लेते हैं देखे, new imperors and kingdoms तो इस chapter का नाम है इसके अलावा इस पूरे chapter में इस तरह का कई sub heading दिया है जिसे प्रस्रस्ति and what they tells us उसके बाद समुन गुपता प्रस्रस्ति इस तरह से बहुत सारे sub heading है इन्हे sub heading को हमने निकाल करके आपके सामने पहले ही रख दिया है यह आपको इन सारे sub heading को पढ़ना है जब हमको sub heading बहुत जादा clear हो जाता है कि हमें यह यह पढ़ना है तो पढ़ने से पहले भी एक imageيनिषन बनाना असान हो जाता है और पढ़ने के बाद भी हमारा एक overview बनाना या जब हम revision करते हैं तो जब हम पढ़ते हैं तो उस से हमारा revision बहुत ही smooth हो जाता है recall करना बहुत ही असान हो जाता है तो जो इसमें सबेडिंग है, पहला है प्रसस्ती and what they tell us, दूसरा है समुन्द गुप्त का प्रसस्ती, तीसरा है जिनियोलोजी, चौथा है हर्स वर्धन and हर्स चरी, और पांचवा है दपलवास, चालुक्यास and पुलकेसिन्स प्रसस्ती, यहां तक तो हम पॉलिटिकल जो सिस system आया है, new kind of army आया, उसकी बात कर रहा है, और जो south India है, उसमें जो assemblies करके जो एक organization है, उनकी बात इस सबेड़ी में किया गिया है, और फिर कहता है कि जो kingdom था, उसमें जो सामान लोग थे, ordinary people थे, उनका क्यास थी थी था, इसकी बात इसमें कहा गिया है, और last, elsewhere में, इसी time period में, विश्व के दूसरे जगह क्या हो रहे थे, इसी time में, विश्व के दूसरे जगह, मत्द दूसरे space में, geographical area में क्या हो रहा था, इसकी बात किया गिया, इस तरह से हम तीन target की बात किया, आगे अगर हम बात करें, तो अब हम एक topic, एक subheading की बात करते हैं, लेकिन इसे प बच्चा है, जिनका नाम अर्विंद है, उनको इसकूल में एक play खेलना था, नाटक खेलना था, और उनको राजा का रोल दिया गया था, king का, इस अर्विंद को लगता था, कि मेरा जो रोल होगा राजा का, तो वह ऐसा राजा होगा, जो की बहुत ही सामों सौकत से होगा, ऐसा राजा होगा, जो अपने मूचों पे ताउं देगा, और ऐसा राजा होगा, उसके हाथ में तलवार होगा, चमकता होगा, लेकिन जब उसको पता चला, तो वह बहुत ही आस्चरज हो, चकित हो गया, कि उनको एक जगा बैठ करके वीना भी बजानी है, और कवीता भी क मत्तब ऐसा राजा जो मुजिसियन किंग होगा, इस बात को लेकर कि ये अर्विंद सर्प्राइज हो गया, अब बात करते हैं, पहला सवेडी, प्रसस्तिस and what they tells us, वास्ता में ये जो अर्विंद है, उनको किंग, राजा, समुंद्र गुप्त का रोल अदा करना था, ठीक ह और कहता है कि समुंद्र गुप्त के बारे में जो कुछ भी हम जानते हैं, वह एक इंस्क्रिप्शन से जानते हैं, और यह इंस्क्रिप्शन जो खुदा हुआ है, यह अलाहबाद, मतब आज का जो प्रियाग राज है, वहाँ पे जो समराट असोप, मौरियन डैनस्टी के जो रूलर थे, उनका जो पीलर है, उनहीं पे समुंद्र गुप्त का भी इंस्क्रिप्शन इंस्क्राइब्ड है, और यह जो लिखा गया है, यह काव्यो पॉम में है, और इसको लिखने वाले हरी सेन है, हरी सेन, जो कि समुंद्र गुप्त के दरवार में एक मिनिस्टर थ याद रेखेगा इतनी बात पहली बात दूसरी बात कहता है कि यह जो इंस्क्रिप्शन्स थे यह एस्पेशल काइन के थे इसको प्रसस्ती कहा गिया है और यह प्रसस्ती है एक संस्कृत वर्ड है जिनका मिनी होता है इन प्रेज मतब जब आप किसी की बढ़ाई करते हैं उन उनका गुनगान करते हैं तो उनको प्रेज बोलते हैं और इस प्रेज का जो संस्कृत वर्ड है प्रसस्ती है कहता है कि इससे पहले भी प्रसस्ती को कमपोज किया गया था जैसे गौत्मी पुत्स साथ करनी के समय में भी उनका जो इंस्क्रिप्शन्स मिलता है वो इसी तर प्रस्थे के फॉर्म में, लेकिन इस समय में, खास करके गुपता पिरिय के समय, इस प्रस्थे का जो, इंपॉर्टेंज है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया था. यही बात इस पूरे परग्राप में कहा गया है. आगे बंढ़े हम, अब कता है, समुंद्र गुपता का प्रस्थी काता है समुंद्र गुपता का जो प्रस्थी है इसमें इस राजा के बारे में बहुत ही glowing terminologies को यूज किया गया है बहुत ही बढ़ा चला करके बताया गया है काता है कि एक बहुत बड़ा warrior था और जिस battle में भाग लेता था उसमें वो जीतता ही जीतता था यह बहुत ही विद्वान राजा था यह एक तरह का point था कभी भी था सबसे बड़ी बात जो यहां पर है कि यह जो हरी सेन है जो इनके बारे में लिख रहे हैं इस inscriptions में उन्हों ने इस राजा को अर्थात समुंद्र गुप्त को गौड के equal माना है यह तमलोजी हमेशा याद रखिएगा कि गौड के बराबर माना है यह कहीं भी questions में आपको यह option दे सकता है कि गौड के बराबर माना गया गौड के नीचे माना गया है गौड से भी बड़ा माना गया तो यहां पर confirm रहेगा कि गौड के बराबर हरी सेन ने माना है समुंद्र गुप्त को हाँ यह प्रस्तस्ति बहुत ही लंबे-लंबे sentences में लिखे गया है एक example इस box में दिया गया है इसमें कहता है कि यह जो राजा था समुंद्र गुप्त उसमें most charming है इसके पास मतब बहुत सारे marks हैं मतब 100 marks हैं मतब किस सीच का जो battle में जो तलवार लगता था जो तीर का निसान है, spike है, spears है, मतब जो तलवार था, iron clubs है, dwellings है, barbed arrows है, long arrows and many other weapons इतने सारे weapons के जो इनके सरीर पे खौव है और दाग है उससे यह राजा बहुत ही सुन्दर दिखता है मतब एक अतिस योगती है, मतब बहादूरी को दिखाता है यह सारे चीच, यही बात इसमें कहा गया है यहाँ पे एक picture दिया हुआ है, इस picture में कहता है कि यह king who played वीना, ऐसा राजा जो वीना बजाता था, उनकी चर्चा किया गया है, तो कहता है some other qualities of समुद्र गुपता का, क्या क्या था दूसरा, कि उनका जो coin है, उसमें उनको वीना बजाते हुए दिखा गया है, यह जो आप coin देख रहे हैं, इसमें समुद्र गुपत को वीना बजाते हुए दिखा गया है, मतब एक सामने है, एक पीछे है, यह picture में, आगे अगर हम देखें, तो कहता है, if you look at map 7, मतबर यह जो map दिया हुआ, इस map की बाद कहता है, you will notice an area shaded in green, मतबर इसमें चार कलर की बाद किया गया, यह green हो गया, उसके बाद कहता है, कि यह red-red dotted area वाला जो है, यह हो गया, उसके बाद यह purple color वाला हो गया, और यह blue color वाला हो गया, कहता है, यह चार ओ, जो color है, यह चार area को दिखाता है, different kind of ruler को दिखाता है, और इन चारों को लेकर के, जो समुंदर गुप्त का policies था, वो चार अलग-अलग तरह का था, उनकी बाद, इस हरी सेन द्वारा लिखे हुए, प्रिय पहला है, the rulers of area worth, यह जो green color का है, यह area worth के जो राजा थे, उनको दिखाया गया, इसमें, कहता है, इसमें लगभग 9 राजा थे, 9 rulers थे, और कहता है, इनको समुंदर गुप्त ने युद में हरा करके, खत्म करके, इसके empire को अपने में मिला लिया, याद रखिएगा, यह सवा भी पूछा है, area worth से लेकर के, दूसरा काता है, जो दक्षिन पत है, इसमें 12 rulers थे, जिनको की red dot से दिखाया गया, यह जो बला पार्ट है, यह दक्षिन पत के rulers है, इनके बाले में काता है, कि इनको युद तो लड़ा गया, इनको हाडाया गया, इस राजाओं ने सरेंडर क कर दिया, बाद में समुन्द गुप्त ने कहा कि ठीक है, आप अपने अपने राज में जाईए और शासन कीजिए, मतल यह दूसरा policy हो गया, area worth के राजाओं को बिल्कुल ही खत्म करके अपने मिला लिया, लेकिन इन दचनापत के राजाओं को हरा करके, लेकिन फिर उसको बोला कि आप अपने छेदर में सासन कीजिए, दो पॉइंट, जो तीसरा पॉइंट है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, inner circle of neighbor states, यह जो है आपका inner circle वाला यह purple color में दिखाया गया, यह जो है, यह purple color का है, तो कहता है, ऐसे राजाओं को कहा गया कि तुम tribute दो, और उनका जो order है, उसको follow करो, और जो court दरबार होता है, उसको attend करो, मतलब इस तरह का policy, इस जो inner circle of neighbor के estates थे, उनके लिए थे, जैसे इसमें असाम, coastal बंगार, नेपाल, और नमबर ऑफ गन संग थे, खासर के north west area में, है न, यह सारे area में, तो यह सारे area जो है inner circle थे, और इनके लिए जो policy अची था, वो अलग था, अभी तक, जो दो पढ़े थे, उससे लग, और यह हम चोथा देख रहे हैं, कि outlying areas, मतलब बुलू कलर का जो यह area है, यह बुलू कलर का, और यह स्रिलंका, है न, इसमें जो है, कहता है, कि यहां पे जो राजा थे, खासकर के north west, इस side में, इस side में जो राजा थे, कहा जाता है, कि यह कुशान और जो सक के, वनसच के ही राजा थे, और खासकर के सिरलंका के भी बात किया गया है, नीचे जो बात किया जा रहा है, कहता है, इन लोगों को कहा कि, who submitted him and offered doctor in the marriage, यह लोग भी, अपने आपको surrender किया था, और समुन्द गुप से अ वो four types of policies regarding these rulers, तो यह बात जो है, इस हरी सेन के इस inscriptions में कहा गया है, याद रखेगा इस चीजों को, आगे बात करें, इसमें एक चीज को याद रखेगा, कहता है, प्रियाग राज, उजयन और पाटली पुतरा, को इस मैप में देखिए, क्योंकि यह बहुत ही important center था, गु यह आपका प्रियाग राज हो गया, यह उजयन हो गया, और यह आपका पाटली पुतर हो गया, यह तीन center गुपता रूलर्स का बहुत ही important center था, ठीक है, अब जो यह दूसरा सवाल कहता है, what was the difference between the way in which समंद्र गुपता treated the rulers, किस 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 था, तो आर्या वर्थ और दोनों में क्या अंतर है, यहां के जो rulers थे, उनको तो बिल्कुल ही खत्म करके, इनके area को अपने area में मिला लिया, जो दखिना पत थे, इनको हराया तो जरूर, लेकिन बोला कि ठीक है, आप अपने area में सासन के लिए, कहता है, लेकिन अब आप यह बताएए, कि इसके पीछ इसका क्या कारण हो सकता है, तो याँ रखे कि इसका कारण है, geopolitical कारण हो सकता है, geographical कारण हो सकता है, जो जाड़ा जादा दूर था, बहुत सारे communication का problem हो सकता है, इन सारे कारण को ध्यान में रखिएगा, आगे अगर हम बात करें, अच्छा इससे पहले हम कुछ map आपको दि जन्तों हमने देखा यह नालंदा है उसकेबाद यह गुजरात में वल्लभी है यह वरूज है यह आजंता है यह कहां पहांद ताज का महरास्ट है वहाँ आहनता है यह होल है यह अमरवती उसके बाद यह काची पूरं है बहुत ही important site है यह महावली पूरं है यह और यह पुहार है और यह मदूरही है याद रखिएगा सारे साइट को ज़रूर याद रखिएगा कि हिस्ट्री जब आप पढ़ते हैं तो हिस्ट्री में time and space का हम स्टडी करते हैं time and space का मतलब क्या हुआ time मतलब समय और और SPACE का मतलब होता है GEOGRAPHY BhooGOL मतलब कहां पर क्या हो रहा है कहां कहां क्या हो रहा है तो SPACE मतलब जोगरफय हो गया BhooGOL हो गया या butterflies हो गया तो जब आपको यह अच्छी तरह से पता हो कि कहां पर कौण स साइड है तब आपको यह याद रखना बड़ा आसान हो जाएगा कि उस साइट पे समय के साथ कब-कब क्या घटित हुआ इसलिए इस तरह से पढ़ेंगे तो हिस्ट्री आपके लिए बड़ा ही आसान हो जाएगा आगे अगर हम बात करें तो यह है हमारा अगला सभी इडिंग जिसको बोलते हैं जीनियोलोजीज हिंदी मतलब होता है वण सावली तो कहता है कि मोस्ट प्रस्वस्ति हैं उसमें एंसेस्टर मतलब वण सावली जो रूलर्स होते हैं उनके वणसावली को भी दिया जाता था ल जैसे Great Grandfather, Grandfather, Father और Mother की भी बात किया गया था, करता है यह जो समुंद्र गुप्त है, इसकी माता का जो नाम था, वो कुमार देवी है, और यह कुमार देवी कहां से बिलों करती है, मतलब इनका मैके कहां था, तो यह लिच्वी गन है, वहाँ पे इनका मैके था, जबकि इनके फादर जो है, समुंद्र गुप्त के उनका नाम चंद्र गुप्त था, चंद्र गुप्त की क्या विशेशता है, यह गुप्ता डैनस्टी का पहला सासक है, जिसने की बहुत बरा Grand टैटिल को धारन किया, और वो Grand टैटिल था, महाराजा अधिराज, इससे पहले, गुप्त फादर थे यह जो फादर थे, उन्होंने simply महाराजाज का उपाधी लिया था, लेकिन इन्होंने महाराजा अधिराज का उपाधी कौन-कौन लिया, तो चंद्र गुप्त और समुंद्र गुप्त यह दोनोंने लिया, काता है, arrange these titles in order of importance, जैसे राजा हो गया, महाराजा अध importance, राजा होगा, इसी को arrange करना हो, कि प्यारत के बारे में घड़ जानना हो, तो उनके बाद का जो rulers होगा, उनका जो ones freely होगा, उसमें भी समुंद्र गुप्त का mention होगा, वही बात कहा रहा है, कि समुंद्र गुप्त के बाद जो सासक बने, उनका नाम था चंद्रगुप्त दूतिय याद रखेगा समुंद्र गुप्त के पिता का नाम तो चंद्र गुप्त था समुंद्र गुप्त के बाद का रूलर जो उनका सन था उनका पुत्र था उनका नाम चंद्र गुप्त दूतिय था इन्होंने भी बहुत सारे मतलब इनका जो उलेख है ज़्यादा तर इंस्क्रिप्शन और कौइन्स पर मिलते हैं कहा जाता है कि इन्होंने वेस्टोन जो इंडिया है वहाँ पे अपना एक्सपेडिशन किया मतलब अपना सेना के साथ उस छेत्र में गया युद्र लड़ने के लिए विजय अभियान पर निकला था और जो लांस्ट सक्रूलर्स थे उस एरिया के उनको हरा करके अपने एरिया में मिला लिया कहता है उनका जो कोर्ट था दरवार था वह बिद्वान लोगों से भरा हुआ था जब हम विक्रम समवत की कहते हैं तो यह 58 BCE है ना उसमें जो चंद्रगुप्त यह गुपता किंग थे यह चंद्रगुप्त सकेंड इन्होंने सक्रूलर्स को जो हराया था हराने के बाद विक्रमादित का उपाधी लिया था और इसी के उपलक्ष में इन्होंने विक्रम समवत चालू किया था कब है इसका डेट 58 BCE किसने चालू किया था तो समद्रगुप्त दूतिया ने क्यों किया था क्योंकि सक्क के जो राजा थे उनको हराया था और कौन से उपाधी लिया था तो विक्रमादित का उपाधी लिया था और इस खुशी में विक्रम समवत का सुरूआत किया था 58 BCE में ये बात क्लियर हो गया आगे अगर हम बनें अब हम बात करते हैं हर्स वर्धन का और उनका जो बुक है उनके लिखा गया उनका बायोग्राफी है वो है हर्स चरित काता है हमने गुपता रूलर्स के बारे में तो इंस्क्रिप्शन्स और स्क्वाइन से जाना लेकिन कुछ ऐसे भी रूलर्स है जिनको हम बायोग्राफी से जानते हैं ऐसे ही रूरर में है हर्ष वर्धन ये आज से लगवब 1400 साल पहले इनका सासन था इनके बारे में जो लिखा गया है ये हर्ष सरित जो बायोग्राफी है इनको लिखने वाले इनके दरवारी कभी थे बानभट याद रिखेगा बानभट यहां पर मेंसन कर रहा हूँ एक जो राइटर है बानभट है दो और हमको रूनना है कि क्वेश्चन था कि बानभट में तीन राइटर कौन-कौन है जिसने हर्ष वर्धन के बारे में चर्चा किया है तो सबस्पहले हम बानभट इन्होंने हर्ष सरित लिखा किस भासा में है तो यह संस्कृत में है है ना इस ग करके इनका विवरण खत्म हो जाता है मतलब उसके बाद का विवरण इसमें नहीं है जो Swing Song है जिनके बारे में आप 9th चप्टर में पर चुके हैं उन्हों ने भी हर्सवर्धन के बारे में बहुत कुछ लिखा है क्योंकि इन्हों मतलब हर्सवर्धन के बारे में हमारे पास जानने के दो सोर्स हो गए एक दो बांभट हो गए और दूसरा आगे आग देखते हैं जो हर्सवर्धन था या अपने पिता का बड़ा पुत्र नहीं था वैसे नॉर्मली बड़ा पुत्र को ही राजगदी मिलता है तो इनको कैसे मिल गया तो कहता है कि ये जो है इनके फादर जो थानेस्वर के राजा बने बाद में इनके फादर और इनका जो बारा भाई था वो भी मिर्तियू प्रात कर लिए साखे साथ कहता है कि उसी समय में इनके जो बहनोई थे मतलब इनकी बहन के जो हस्बेंट थे वो कन्नोज के सासक थे मतलब ये हर्सवर्धन जो है अपने पिता और बड़े भाई की मिर्तियू के बाद यहां के सासक बने और यहां पे इनके बहनोई जो इनकी बहन के पुर्व की अवियान में पूर्भार्णı नर्मदा के तो वहां पे एक राज था चालुक का राज उन्होंने इसका जो अभियान था दच्छिन के और आने का मतलब यह आपका नर्मदा रिवर है इससे जैसे ही दच्छिन के और आ रहे थे तो यह जो चालुक के रूलर थे इन्होंने इसका जो अभियान था दच्छिन के और आने का उसको रोक दिया तो मतलब यह बात यहां तक कहा गया है आगे अगर हम बात करें तो कहता है लुक एट पॉलिटिकल मैफ ऑफ इंडिया एंडिस्ट प्रजेंट डेस्टेट फिच हर्सवर्धना पास्ट्रों फेन की वेंट टू बंगाल और नर्मदा अप टू नमदा कहता है जब हर्सवर्धना बंगाल गए होंगे तो आज किस-किस राज को क्रॉस किया होंगे एक तो यूपी और बिहार को क्रॉस किया होंगे हो सकता है कि जार्खंड भी उसमें आ गया होगा उसका एक्जेक्ट रूट हमें पता नहीं है तो इसलिए आप आप ये भी कह दिजिए कि आप यूपी हो गया बिहार हो गया ज चालुक्या और पुलकेसिन का जो प्रसस्ती है उसके बारे में तो सबसे पहले हम देखते हैं पल्लव और चालुक के बारे में कहता है कि most important ruling dynasty था South India का इस समय में जो पल्लवा kingdom था वह जो काची पूरम है ये देखे ये वाला जो पार्ट है ये काची पूरम है इस काची पूरम के इस पूरे एरिया में पल्लव का जो पूरा एरिया था ठीक है और जो चालुक्या था उनका जो एरिया था रायचूर दोआब में ये याद रखेगा रायचूर दोआब बहुत important है ये जो है ये कृष्णा रिवर है इसको बोलते हैं राइचूर दो आब दो नदियों के बीच का जो छेत्र होता है उसको दो आब बोलते हैं तो इस एरिया का नाम राइचूर दोआब है बहुत ही उपजाव लेंड है आगे चल करके इसी भूमी के लिए बहुत लड़ाई हुआ है अलग-अलग डैनेस्टी मे इसको यद रखिएगा तो यह वाला हो गया यहीं पर राइचूर दोआब में जो आपका चालुक्या है जिसका कैपिटल एहौल है यहां से यह सासन करते थी यही बात यहां कहा गया है जो एहौल है कैपिटल आप चालुक्या है और यह बहुत ही इंपोर्टन ट्रेडिंग सेंटर था बाद में यहां पर बहुत सारे टेंपल बने थे यह रिलिजियर सेंटर के रूप में भी उबरा पर बात यह है कि यह जो पल्लव राजा है और जो चालुक्या है यह एक दूसरे के एरिया में बहुत जादा लगातार युद अभियान करते रहता था यहां तक कि ज टौन होते थे वहां पर भी एटेक करते रहते थे जो चालुक्या का जो सबसे बेस्ट इंपोर्टेंट रूलर है वह है पुलकेशिन दूति है और उनके बारे में जो हम जानते हैं एक प्रसस्ति से जानते हैं और उस प्रसस्ति के जो राइटर है उनका जो दरवारी कवी थे वह रवी किर्थी तो याद रखेंगे यह रवी किर्थी है इनसे हम बहुत कुछ जानते हैं इस रवी किर्थी ने जो कुछ मेंशन किया है वह कहता है कि पुलकेशिन दूतिया को जो सासन मिला है वह अपने फादर से नहीं मिला अपने अंकल मतलब अपने चाचा से मिल ये बात यहां पे कहा गया, अब कहता है, रवी किर्थी बोलते हैं, जो कि पुलकेशिन दूतिय का प्रस्रस्ति लिखे हैं, कहता है, ये जो पुलकेशिन दूतिय है, मतलब पष्टमी तट और पुर्वी तट इन दोनों तटों की और, अपना expeditions चलाया था अपना जो सैनिक अभियान चलाया था उन्होंने जो हर्सवर्धन दच्छिं की ओर आ रहे थे नर्मदा को क्रॉस करके उनको भी उन्होंने रोक दिया था उनको भी चेक्ट कर दिया था उनको भी आने से नीचे रोक दिया था यहाँ पर रवी करती एक बहुत ही important बात बोलते हैं, जैसे हर्श वर्धन का मतलब ही हर्ष होता है, लेकिन जैसे ही पुलकेसिन दूतिय ने उनके अभियान को रोक दिया तो हर्श वर्धन अब जादा तर, मतलब अब हर्श वर्धन हर्ष रहा ही नहीं. एक अतिस्योक्ति फोर में बुलाए है ना तो इसका मतलब ये जो रवी किर्थी है इन्हों ने भी हर्ष वर्धन के बारे में चर्चा किया है मतलब तीन सासक हो गए तीन सोर्स हो गए जानने के एक तो बानभट हो गए दूसरा आपका वेंसांग हो गए और तिसरा रवी किर्थी हो गए यही सवाल था वहाँ पे कहता है यह जो रूलर थे जो चालुक्या का और यह पल्लग का यह बहुत ही सौर्ट लीवट थे मतलब बहुत जादा समय तक नहीं हो पाए लंबे समय तक नहीं चल पाए क्योंकि यह दूसरा एक दूसरे को बहुत ही जादा एटेक करते थे बाद में इन दोनों का पतन हो किया इनके जगह पे राष्ट कूट मतलब चालुक के जगह पे राष्ट कूट आया और जो पल्लग थे उनके जगह पे चोला डाइस्टी का सासन हुआ जिनके बारे में हम सेवंत क्लास में परहेंगे ठीक है आगे अगर हम देखें बहुत इंपॉर्टेंट है और जो विलेज था वह बेसिक यूनिक ऑफ एडिमिनिस्टेशन था दो चीज के लिए हो गया अभी भी चला रहा था यह दो चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यू डवलेप्मेंट आया वह था कि अब जो राजा थे वह नंबर ऑप स्टेप्स उठाए किसलिए कि जो लोकल पावर्फुल व्यक्ति थे चाहे वह एकनॉमिकली हो शोसली हो या पॉलिटिकली और मिलिटरी एस्ट्र कारण कďता है कि बहुत सारे पद्द को हेरेडिटरी बना दिया गया कैसे जब कोई बहुत ही ही पावर्फुल फैमली होगा तो उसी में जो फादर हा उन्ही के बच्चे को उन्ही के बेटे को भी अगर वही पद्द्दे दिया गया इसका मतलब उनका सपोर्ट मिलता रहे इसलिए hereditary कर दिया post को, जैसे जो harisen है वास्तर में उनके फादर भी उसी post पे थे, बाद में harisen को भी वही post दे दिया गया, मतलब महादंड नायक या Chief Judicial Officers का post दिया गया, दूसरा जो चेंजेज आया, वह चेंजेज आया कि एक ही व्यक्ति को कई पोस्ट दिया जाने लगा मतलब फिर से जो एक व्यक्ति बहुत ही पावर्फूल व्यक्ति था उसके पावर में कोई छेडशार ना करते हुए उनका सपोर्ट प्राप्त होता रहे इसलिए उनको एक साथ कई पोस्ट दिया जाने लगा जैसे एक एक्जामपल देखते हैं हरी सेन को ही ले करके उनको महादंड नायक का तो पोस्ट दिया ही गया था उनको कुमारा मात्य का भी दिया गया था और साथ ये साथ संधी वीग्रह का भी दाईत दिया गया था मतलब पहले हमने देखा कि वो हेरिडेटरी था अब हमने देखा कि एक ही व्यक्ति को कई ओफिस दिया जाने लगा जो तिसरा इंपोर्टेंट जो चेंज आया जैसे एक है नगर स्रेष्टी नगर स्रेष्टी कौन होता था जो सीटी का चीफ बेंकर और मर्चेंट होता था याद रखेगा स्रेष्टी किसी स्रेष्टी का क्या मतलब होता है जो Chief Banker और Merchant होते हैं, वो सार्थवा, इनको भी Local Administrations में अस्थान दिया गया, सार्थवा कौन थे, जो Leader of Merchant कारवा, कारवा में जो मतलब जूंड में जो जाते थे Merchant, उसका जो Leader होता था, उसको सार्थवा कहा गया, तो या देखें, यह टर्मो जी कहीं भी पूछा जा सकता ह उसके बाद होता है, पर्थम कुलिक, यह कौन होते थे, जो Chief Craftsman होते थे, क्राप्स बनाने वाले जो लोग होते थे, उनका जो Head होता था, उसको पर्थम कुलिक कहा गया, याद रखेंगे कि कुलिक कौन होता है, options देदेगा, कि इनमें से कुलिक किसको रिपरजन करता है, क कुलिक का क्या मतलब है, याद रखेंगे इनको, और साथी साथ, Head of काईस्ता, काईस मतलब एसक्राइब्स जो होते थे, उनको भी इस Local Administration में जगह दिया जाने जगा, कहता है, इससे reasonably effective तो हुआ, ततकाल तो वो Administration effective हुआ, बट लॉंग टर्म में इसका बढ़ा ही नुक्षान हुआ, कि जैसे ही राजा कभी भी कमजोर होता था, तो ये लोग जो है, ये अपने आपको independent घोशित कर देते थे, मतलब इस तरह से Administration में लॉंग टर्म में एक तरह का कमजोरी आने लगा, यही बात कहा गया है, अब हम बात करते हैं, new kind of army का, है ना, Administration के बाद हम आर्मी की ब well-organized army तो था, elephant थे, chariot थे, cleverly था और foot soldiers थे, एक चीज यहाँ पे शुरुआत हो गया, कि अब जो राजा थे, वो जो military leaders होते थे, उनका सहयोग लेना शूर कर दिया, हर area में कुछ military leaders होते थे, वो अपने नीचे बहुत सारे militants, जो group के लोग थे, जो हथियार से युक्त होत करके, उनका एक good बना करके, group बना करके, वो राजा को सहयोग करते थे, यह जो military leader थे, इनका सहयोग लेना इस समय की नई बात हो गई थी, और इसको regular payment नहीं दिया जाता था, इसको land जो है, वो grant के रूप में दिया जा जा था, उपहार के रूप में दिया जा जा था, और उ उस revenue से ऐसे military leaders, अपने soldiers, अपने जो horses थे वो, और जो equipment होते थे, warfare के लिए जो हतियार होते थे, उनका maintenance करते थे, बाद में इन ही को शामनतास कहा गया, यह याद रिखेगा, यह सामनता terminology आगे हम बहुत पढ़ेंगे, तो सामनतास जो terminology है, इनके पीछी का जो concept है, यह क्या ह इसकी सुरुआत कैसे हुआ, यह सारा हमने यहाँ पे discuss किया, यहाँ पे जब भी यह राजा weak होते थे, तो यह सामनतास जो थे, अपने आपको स्वतंतर घोशित कर देते थे, यही यहाँ पे new development है, आगे गर हम बात करें, तो अब हम देखते हैं, assemblies in Southern Kingdom, जो Southern Kingdom के मैंने बात किया था ना, चालुक्या का और पलग का, उस समय में यहाँ पे एक assemblies का concept आया, यह हम से बहुत सारे questions आते हैं, इसको देखते हैं, जो पलग था, उनका जो inscriptions था, उसमें बहुत सारे local assemblies का बात किया गया है, तो यह हमारे लिए जानने का important source है, local assemblies के बारे में पलवा inscriptions, उसमें एक जो assemblies है, जिसका नाम सभा है, इसकी बात किया गया है, यह सभा वास्ता में उस समय जो ब्रहामिन land owners थे, उनका assembly था, उनका एक organization था, यह जो सभा था, ब्रहामिन का land owners था, इसमें बहुत सारे subcommittee थे, और हर committee अलग-अलग काम देखता था, बहुत important है इसको जानन कि उस समय में सभा था, उस सभा में बहुत सारे subcommittee थे, और हर committee का अलग-अलग काम होता था, जैसे irrigation का काम, agriculture operations का काम, road बनाने का काम, local temple बनाने का काम, यह अलग-अलग subcommittee के दौरा यह किया जाता था, सभा के दौरा, इसके बात जो local assembly है, वो है उर, उर वास्ता में क्या था यह भी land owners का ही assembly था, पर यह not Brahmin थे, याद रखें, यह question पूछ देगा, कि ओर जो थे, यह assembly था land owners का, Brahmin land owners का assembly था, यह statement गलत हो जाएगा, यह ओर जो है, यह non Brahmin land owners का assembly था, याद रखेंगा, और जो तीसरा है, यह नगरम है, यह भी assembly था, लेकिन यह organization था merchant का, याद रखें यह तीन चीज, सभा, उर और नगरम, इसको याद रखेंगा, तीनों का क्या विशेचता है, तीनों किस-किस चीज, किन-किन लोगों का assembly है, इसको याद रखेंगा, और कहता है कि यह जो assemblies थे, कई सताब्रियों तक चलता रहा, यह जो आपका सवाल है, उसमें यह था, यह यह बात हो गया, आगे अगर हम बात करें, तो जो साधारन लोग थे, ordinary people थे, उनके बारे में क्या-क्या हम जानते हैं, उस समय के बारे में, वो हम यहाँ पर discuss किया गया, इस किताब में, कहता है, उस समय जो नाटक लिखे जाते थे, या जो दूसरे account, या source है जानने का, उस से हम इसके बारे में जानते हैं, इसमें कहा गया है कि अगर हम कालिदास के बारे में देखें, तो कालिदास ने एक नाटक लिखा था, उस नाटक की जो विशेष्टा है, वह यह है कि जो ब्रहामिस थे और जो राजा थे, वह जो उस नाटक में भासा बोलते थे, वह संस्क प्ले है उसका एक प्ले है जिसका नाम अभिग्यान शकुंतलम है यह बहुत इंपोर्टेंट है अभिग्यान शकुंतलम का राइटर कौन है तो यह कारिदास है अभिग्यान शकुंतलम क्या है पोएम है कवीता है या नाटक है इतना बारीकी से याद रखेगा तो अभिग्य इसका जो लव स्टोडी है उसी के बारे में इसमें डिस्क्रिप्शन किया गया है साथ एक बहुत ही पूर फिसर्मेन के बारे में भी इसमें चर्चा किया गया है जो हम आगे के स्लाइड में देखेंगे ठीक है आगे देखते हैं तो एक फिसर्मेन है उनको एक बहुत ही सुं कुंदला से वक खो गया और नदी लें चला गया और बाद में एक मछली उस ते निगल गया मछली को फिसर्मेन ने पकरा और असे फिर नें को प्राब किया और फिर वह जैसे ही राजा को वापिस देने जा रहा था तो वहा पर जो पुलीस ओफिसर्स उपहार में अपना सेर लिया जाए तो फिर वो उसको बर्गलाने कोशिज किया या उनको कुछ वाइन सब पिरानी के कोशिस किया यही बात इसमें कहा गया है आगे अगर हम देखें तो अब हम बात करते हैं अगर सामान लोगों के बारे में जानना हो तो एक और सोर्स है एक चीनी यात्री का हां यह जो चीनी यात्री है इनका फाहियान है यह जो है यह वास्तम में उस समय में जो अंटचैबलीटी है मतलब जो चुवा चूथ है इनका जो सबसे बुड़ा रूप हो सकता है उनके बारे में इन्होंने विवरन दिया है देखें जब भी कोई फॉरन के राइटर डिस्क्राइब करते हैं कुछ चीज तो ऐसा माना जाता है कि वह बहुत ही निट्रल हो करके बताते होंगे क्योंकि उनको यहां कुछ लेना देना होता नहीं है वो ट्रेवलर के रूप में यहां आते हैं जो आखों देखा हाल देखते हैं उनको उन्होंने अपने विवरन में लिखते हैं तो यह जो राइटर है चैनीज इन्होंने कहा है कि जो अन्टचेबल्स लोग होते थे वो स से सचित हो जाई है ताकि हम से टच करके आपका जो प्यूरिटी है वो खत्म नहों मतलब यह बहुत बुड़ा द्रिश है उस समय के बारे में जो बानभट है उन्होंने भी आम लोगों की जीवन के बारे में चर्चा किया है कि कैसे जब आर्मी राजा का सेनिक किसी एरिया से जाता था तो उस एरिया के जो आम लोग होते थे उनका क्या स्थिती होता था इस बॉक्स में बताया गया है कते जब राजा ट्रेवल करता था तो उनके साथ बहुत सारे विपण्स होते थे, उसके साथ पोर्ट्स होते थे, पेंस, फर्निचर, गॉर्डन, ये सारे चीज होते थे जिस एरिया से जाता था उस एरिया के लोगों को राजा का स्वागत करना पड़ता था गिप्ट दे करके, गिप्ट में कैदधा ही, गूर, फ्लावर्स ये सब देते थे कहता है जब राजा उस एरिया से चले जाता था तो बिल्कुल एक तरह से बिद्ध्वन्स, पूरे एरिया को बिद्ध्वन्स होकर लेकर चला जाता था हर चीज को तोड़ देता था, घर तूट जाता था, फसल को उजार देता था, ये सारी बात बानभट ने अपने इस वीवर्न में बोला है, मतलब जो समान लोगों के बारे में अगर हम कहें, तो काली दास का वीवर्न, उसके बाद फाहयान का वीवर्न, और ये बानभट का विब्रेंसी हम उस समय के जो आम लोगों का जीवन था उनके बारे में जान सकते हैं आगे बात करें तो देखिए ये Elsewhere की बात किया गया है इसी समय में विश्यू के दूसरे जगा क्या हो रहा था उसकी बारे चर्चा किया गया इसमें तो इसमें कहा गया है कि एक जगह है अरेविया यह जो आप पिक्चर देख रहे हैं यह अरेविया वला पार्ट है इस अरेविया जो है वास्ता में एक बिल्कुल रेगिस्तान है डेजर्ट है यहां पर जीवन तो बहुत टब था लेकिन यह बहुत ही जादा हब ऑपющsh今日は सताबाती barley केशन का मतल्यातयात है यह था है जो आरेव मर्चैंट का वास्तम Me जो आपकात saya मर्चैंट और जो नाविक थे उन्होंने जो sah necesoked trade होता था किसके किसके बीच इंडिया और युरोब के बीच इनके बीच बहुत बड़ा एक linkage का काम इन्होंने किया जो अरब पेनिंसुला है इसमें बहुत सारे लोग रहते थे लेकिन एक जो ट्राइब थे जिनका नाम था बेदविंस याद रखेगा यह बहुत ही जादा बहादूर कम्मुनिटी के लोग थे और यह depend होते थे एक जानवर था जिनका नाम है camels मतलब उट और यह camel जो है बहुत जादा मतलब clever मतलब बहुत जादा survive कर लेता था उस बहुत ही बिपरित परिस्थिती में भी वहाँ का climate बहुत ही tough है वहाँ भी यह उट जो है अपने आपको survive कर लेता था यह तो होगा जोग्राफिकल और वहाँ के बारे में कहता है कि ठीक आज से 1400 साल पहले इस एरिया में प्रोफेट मुहम्मद ने एक धर्म की शुरुआत किया था जिनका नाम इसलाम है तो याद रिखेगा आज से 1400 साल पहले हर्श वर्धन का सासन शुरू हुआ था और आज से 1400 साल पहले प्रोफेट मुहम्मद ने एक धर्म की शुरुआत किया जिसका नाम इसलाम है यही सब बात कहा गया है इसमें इस तरह से हमने कई सारे टार्गेट को देखा प्रसरस्ती क्या है यह देखा आरिया वर्ध क्या है यह देखा दक्षिंपत क्या है यह दे आज से 1400 साल पहले इस तरह से हमने पहला टार्गेट जो पूरा कर लिया दूसरा है यह क्वेस्टन से हरी सेंट कंपोज्ड प्रसर्श्ती इन प्रेज आप गौत्मी पूत साथ करने यह दिल्कुल गलत है दे रूलर आरिया वर्थ ब्राव ट्रिब्यूट फुर्ट पुक्ता रूलर यह दिल्कुल गलत है उसमें प्रियाग राज था उजेन था और पाटली पुत्रा था यह तकसिला भी नहीं था और मदुरह भी नहीं था लेकिन यह मदुरह कहां है मैंने आपको मैप में दिखा दिया एहॉल वाज़ कैपिटल पल्लवा यह दिल्कुल ग अब भाड़न सबसे पहला कौन होगा हर्च वारधन के बारे में तो वो हरी सेंद दूसरा कौन होगा तो फिनशांग तीसरा कौन होगा तो रवि किर्ती है ना रविकिर्ती जो पुलकेशिन दूत यह बारे में चर्चा किया है जो आर्मी का लीडर था उनका सहयोग लेना शुरू कर दिया और उनको पैमेंट नद के लेंड ग्रांट पे देता था इस तरह से एक सामन्त जो है वो कंसेप्ट यहां से शुरूआत हुआ जो लोकल लोग थे जो पावरफुल थे चाहे एकनोमिकली हो पॉल्टिकली हो शोशली और रिलिशली हो उनका सहयोग लेना राजा शुरूआत कर दिया इसके लिए उन्होंने पद को हेरिडिटरी बना दिया एक ही व्यक्ति को कही सारे पद देने शुरू कर दिये जो लोकल थे जो पावरफुल थे उनका सहयोग जैसे मर्चेंट का लेना शुरू कर दिया जो क्रांट्समेंट के लिडर थे उनका लेना शुरू कर दिया यह सारे न्यू न्यू चैंजे जाए फ्रेंट्स इस तरह से हमने इन सारे सब्वेडिंग को क्लियर किया प्रसस्ति एंड वाट दे टेल्स अस समुद्ध गुद्ध का प्रसस्ति जीनियू लोजीज हर्स वर्धन और जो हर्स शरीत है इनकी चर्चा किया पलग चालुक और पुलकेसिन का जो प्रसस्ति यह अ किया और नड़ी पिपल का जो लाइब था वह देखा मुज उमीद eff है